सितंबर माह में आचार्य जी से मिलने के लिए कृपया संपर्क करें। चंडीगढ़ 1 व 2 सितंबर, दिल्ली 3 सितंबर, मुंबई 14 व 15 सितंबर, अहमदाबाद 18 व 19 सितंबर, जोधपुर 22 व 23 सितंबर। इसके अतिरिक्त टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट भी उपलब्ध है। संपर्क 09529020222।
मेरे बहुत ही प्रिय और सम्मानित साथियों, बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत। साथियों, यदि मैं एक प्रश्न आप लोगों से ये पूछूं कि क्या आप ऐसा जीवन साथी चाहेंगे जो आपसे आर्थिक रूप से कमतर स्थिति का हो, अर्थात उसकी जो अर्निंग्स है वो आपकी अर्निंग्स से कम हो, यदि आप कंवारे हैं तो क्या आप ऐसा जीवन साथी प्राप्त करना पसंद करेंगे? शायद कुछ पुरुष, कुछ लड़के जो हैं वो इसके लिए हाँ कह भी दें और कहेंगे ही, पर ऐसी स्त्रियां बहुत कम होंगी। मैं ये मना नहीं कर रहा हूं कि नहीं होंगी, पर ऐसी स्त्रियां बहुत कम होंगी, ऐसी लड़कियां बहुत कम होंगी जो ये चाहती हों कि उनको एक ऐसा पति मिले जो कि उनसे कम अर्निंग करता हो, उसकी सैलरी उनकी सैलरी से कम हो। कब जन्म पत्रिका में ऐसा योग निर्मित होता है? साथियों, ये वैवाहिक संबंधों के डैमेज होने, वैवाहिक संबंधों के ख़राब होने और उसको सेपरेशन तक पहुंचाने का एक बहुत बड़ा कारण है। इसलिए मुझे ये आवश्यक लगा कि इस विषय पर एक एपिसोड बनाया जाना चाहिए। तो कब ऐसा होता है कि हम अपनी जन्म कुंडली देख करके बेहद आसानी से ये अंदाज़ा लगा सकते हैं और फिर उसका उपाय भी कर सकते हैं कि कब ऐसा योग है कि हमारा जो जीवन साथी है वो आर्थिक रूप से, इकोनॉमिकली हमसे कम रहेगा। उसके उपाय पर भी चर्चा करेंगे। इससे पहले एक बेहद ज़रूरी सूचना कि अब हम हमारे प्रत्येक एपिसोड के अंत में किसी एक जातक के प्रश्न का, कमेंट का उत्तर देते हैं, तो हमारे साथ में आप अंत तक अवश्य बने रहिए। साथियों, माता पिता अपनी तरफ से बच्चियों के लिए ख़ास तौर पर पूरा प्रयास करते हैं कि वो श्रेष्ठ जीवन साथी उसके लिए चयन करें। दो उदाहरण मुझे इस वक्त याद आ रहे हैं। प्रयास हम कुछ करते हैं, किस्मत को कुछ और मंजूर होता है। एक लड़की जिसके लिए उसके माता पिता ने एक ऐसे लड़के का चयन किया जो कि MBBS कर रहा था, तो उनको निश्चित रूप से ये वो विश्वस्त हो गए कि अगर हम इससे विवाह करेंगे तो ये आर्थिक रूप से इसको एक सहारा हमेशा हमेशा के लिए रहेगा। लड़की भी पढ़ी लिखी थी। विवाह के कुछ समय बाद ये हुआ कि वो MBBS तो कंप्लीट नहीं कर पाया कुछ कारणों से, उन्होंने कुछ और डिसीजन ले लिए, बिजनेस करने का सोचा और MBBS को बीच में ही छोड़ दिया। और आज स्थिति यह है कि वो अपने घर पर बैठे हुए हैं, किसी भी प्रकार का स्थायी रोजगार उनके पास में नहीं है। और जो लड़की है वो एक स्थायी नौकरी सरकारी तौर पर कर रही है, उच्च पद पर है। ऐसा ही एक और उदाहरण है जब माता पिता ने अपनी बच्ची के लिए एक IAS allied service का एक नौजवान ढूंढा और शादी के बाद में उस लड़के ने ये सोचा कि मैं नौकरी छोड़ करके और प्रॉपर IAS बनने के लिए तैयारी करता हूँ। उन्होंने नौकरी छोड़ दी और दुर्भाग्यवश उनका सिलेक्शन आगे कभी भी IAS के लिए नहीं हुआ। आज भी वो जीवन में संघर्ष कर रहे हैं और लड़की जो है वो सरकारी नौकरी में है। ऐसा क्यों होता है? अब परिस्थितियां चाहे कुछ भी हो, पर ये स्थिति कब निर्मित होती है, आइए जन्म कुंडली के माध्यम से हम इसको जानने का प्रयास करते हैं। साथियों, ये है सप्तम भाव, जो कि जीवन साथी का भाव होता है। और यदि हम कुंडली को उल्टा कर देते हैं तो एक प्रकार से एक ऐसी मान्यता है ज्योतिष में कि ये हमारे जीवन साथी की कुंडली बन जाती है। आपको अपनी जन्म कुंडली उठानी है, यहां पर निगाह डालनी है। यदि यहां पर 6 या 3 इन दोनों में से कोई एक अंक लिखा है, अर्थात इस भाव का जो स्वामी है वो स्वामी बनता है बुध। और बुध यदि आपके यहां पर बैठा है और फिर वो चाहे शनि के साथ में या राहु केतु के साथ में बैठा हुआ है, सप्तमेश बुध होकर के यदि बुध नवम भाव में जाकर के बैठ जाता है किसी पाप ग्रह के साथ में, तब बहुत प्रबल संभावनाएं होती है कि ऐसे व्यक्ति को जो जीवन साथी मिलता है वो आर्थिक रूप से इनसे स्वयं से कमजोर होता है। बुध हालांकि बहुत ही सात्विक ग्रह है, कभी भी किसी का खराबा नहीं करता है, परंतु वो जिसके प्रभाव में होता है उस प्रभाव में वो ऐसे रिजल्ट देता है। अब आप चेक पॉइंट लीजिए, एक एक बिंदु आप मिलाइए। सबसे पहला, आर्थिक रूप से ये कमजोर रहेंगे। दूसरा, ऐसे व्यक्ति का जो जीवन साथी है वो आलस्य से भरपूर रहेगा। कार्यों को कैसे टालना है, कैसे आगे से आगे बढ़ाना है, सपने बहुत बड़े होंगे परंतु उसको करने के लिए प्रयास बिल्कुल भी नहीं करना। धार्मिक ऐसा व्यक्ति का जो जीवन साथी है वो सारी विशेषता मैं जीवन साथी के बारे में बता रहा हूं। जीवन साथी जो है वो कई मामलों में बिल्कुल नम्र और दयालु किस्म के होंगे, भावनाओं से भरे होंगे, बहुत अच्छी बातें करेंगे, सेवाभावी भी होंगे, जिस किसी से भी वो जुड़ते हैं उसकी पूरी सेवा करते हैं। फिर ऐसे व्यक्ति का जो जीवन साथी है वो मितव्ययी होता है, खर्चीला कभी भी नहीं होता है, बहुत ही सोच समझ करके रुपया खर्च करता है। साफ सफाई उनको बहुत पसंद होती है।
और ऐसे व्यक्ति का जो जीवन साथी है वो अपनी पैतृक संपत्ति से वंचित रह जाता है, या पैतृक संपत्ति को वो जैसा यूज़ करना चाहिए वैसा यूज़ नहीं कर पाता, या उसको पैतृक संपत्ति के बंटवारे में अपने हिस्से में से किसी और को भी हिस्सा देना पड़ सकता है। और ऐसे व्यक्ति का जो जीवन साथी है उसकी अपने ससुराल पक्ष से बिल्कुल कम बनती है। और यदि ये कोई काम करना चाहते हैं पार्टनरशिप में तो बहुत जल्दी इनकी पार्टनरशिप भी टूट जाती है। और ऐसे व्यक्ति का जो जीवन साथी है वो किसी न किसी कला का बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा प्रेमी व्यक्ति होता है। तो साथियों, यदि इस प्रकार की स्थिति है, मैं ये दावा नहीं कर रहा कि इसके अलावा और ऐसी स्थितियां नहीं होती है। मेरा प्रयास होता है जो मोस्ट कॉमन फैक्टर्स हैं वो आप लोगों तक लेकर के आना। यदि इस प्रकार की कोई स्थिति है तब तो ये बात तो श्योर है कि आपके साथ में भी ये सारी चीज़ें होंगी, तो आपको क्या उपाय करना है। साथ ही यदि फिर भी आपके साथ में ये स्थिति है, आपके पास में कुंडली नहीं है या और कोई स्थिति है और आप भी इस चीज़ से दुखी हैं कि आपका जो जीवन साथी है वो आर्थिक रूप से आपसे कमज़ोर है, तो फिर आपको सबसे पहले तो कुंडली का विश्लेषण कराना चाहिए और साथ ही एक उपाय, जब भी आप अपने जीवन साथी को ये सलाह दीजिए कि जब भी वो किसी नए काम के लिए, अगर वो नौकरी के लिए साक्षात्कार देने जा रहे हैं, नौकरी के लिए वो लिखित परीक्षा देने जा रहे हैं, या वो व्यापार के लिए किसी मीटिंग के लिए जा रहे हैं, मतलब ऐसे कार्य के लिए जा रहे हैं जिससे उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो, तो घर से निकलने से पहले 51 बार, 51 टाइम्स वक्रतुंडाय हुम इसका जाप करते हुए जाएं और रास्ते में किसी गाय को हरा चारा अपने हाथ से समर्पित करके उसको खिलाएं। यदि ये वो उपाय करते हैं, मुझे नहीं लगता कि ये उपाय दोबारा करना पड़ेगा, क्योंकि इसका चमत्कार आपको पहली बार में ही नजर आ जाएगा। तो साथियों, मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूं कि आप इस उपाय को अवश्य अपने लाभ के लिए प्रयोग में लाएंगे। मेरी ओर से शुभकामनाएं। साथियों, अब हम बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की ओर। आज हमने कमेंट शामिल किया है ललित जैन जी का, जो कि लिखते हैं आलोट रतलाम मध्य प्रदेश से। ललित जी, आपने जानना चाहा है कि आपकी आर्थिक स्थिति लंबे समय से ख़राब चल रही है, तो आपको क्या करना चाहिए और कौन सा स्टोन आपको अपनी आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए धारण करना चाहिए। ललित जी, आपको एक पन्ना धारण करना चाहिए जो कि बुधवार को धारण होता है। अपने नाम से यदि आप प्राण प्रतिष्ठित अभिमंत्रित करा लें तो बहुत बेहतर होगा और गोल्ड में कराएं तो बहुत बेहतर होगा, क्योंकि लग्नेश और सुखेश दोनों आपके बुध है और वो त्रिकोण में बैठा हुआ है, तो आपको अवश्य इसका लाभ पहुंचेगा। तो साथियों, ये था हमारा आज का आर्य सत्य। यदि आपको हमारा ये छोटा सा प्रयास बेहतर जीवन की ओर ले जाने वाला लग रहा है तो हमारे इस चैनल को न केवल आप अपने लिए सब्सक्राइब कीजिए, बल्कि अपने लोगों तक पहुंचाने के लिए इसको शेयर ज़रूर कीजिए। आप स्वस्थ व समृद्ध बने। नमस्कार।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।